Hello students, myself Abhishek Agarwal और स्वागत करता हूं आपका आप ही के चैनल Magnet Brains पर। class 12th chemistry की फिजिकल Chemistry का chemical kinetics जो चैप्टर हम लोग देख रहे हैं, ये उस चैप्टर का सबसे अंतिम Video है, क्योंकि इस इस Video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक जो कि है collision theory. Collision theory को डिस्कस करने वाले हैं। अब देखो, ये वैसे तो टॉपिक जो है ये अपने आप में collision theory बहुत मतलब बहुत ही इलेबोरेटेड टॉपिक है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है और इसको आप बहुत डिटेल में समझेंगे, लेकिन ये एक कोरिलेटेड टॉपिक है विद the Arrhenius equation, क्योंकि अरेनियस इक्वेशन में एक प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर नाम की चीज आई थी, एक ए करके एक कांस्टेंट टर्म आई थी जिसको मैंने प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर बोल दिया था। किसी एक रिएक्शन के लिए वो कांस्टेंट होता है और वो एक्चुअली कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू collision theory पर मिलती है, मतलब उसकी वैल्यूज जो आपको चलती हैं वो कहीं ना कहीं collision theory पर चलती है उसकी वैल्यूज। तो अब पहले तो ये समझना है collision theory है क्या, ये क्या बताती है, क्या समझाती है। ये इसका पूरा एक प्रारूप जो है collision theory का वो इस विषय पर आधारित है कि जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स हैं वो कोलाइड करते हैं और अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं। मतलब रिएक्शन जब होती है जिसमें रिएक्टेंट्स हम कहते हैं प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उसमें एक्चुअली कौन होते हैं, उसमें एक्चुअली रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स होते हैं जो रिएक्ट जो कोलाइड करते हैं, कोलिजन करते हैं अपने बीच में। हर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल एक दूसरे से कोलिजन करता है और वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट करता है। लेकिन collision theory ये बताती है कि वो कोलिजन किन परिस्थितियों में होना चाहिए और कोलिजन किस प्रकार का होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है बस कोलाइड कर गए तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देंगे, ऐसा नहीं है। कोलिजन होने की एक निर्धारित कंडीशन, एक परिस्थितियां हैं और एक तरीका है कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को एक इसी वे में कोलाइड कोलाइड करना होगा, तभी कोलिजन सही वाला कोलिजन माना जाएगा। सही वाला बोले तो इफेक्टिव कोलिजन माना जाएगा, वरना ऐसे तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स बहुत सारे कोलिजन करते रहेंगे, लेकिन सारे कोलिजन्स रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं करेंगे। उन कोलिजन में से जो कोलिजन इफेक्टिव होंगे वही कोलिजन रिएक्टेंट कर, वही कोलिजन करने वाले रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन करे होंगे। अब मन में सवाल आता है, सर बहुत सारे कोलिजन्स में इफेक्टिव कोलिजन्स कौन से होंगे, मतलब वो हमें कैसे पता चलेगा? वो पता करवाने के लिए तो collision theory पढ़ा रहे हैं तुमको, ताकि वो तुम्हें पता चल जाए। तो वो collision theory आपको ये सारी डिटेल्स देने वाली है। तो आइए स्टार्ट करते हैं collision theory. First of all it is proposed by Max Trautz and William Lewis. तो मैक्स ट्रॉट्स ने और विलियम लुइस ने इनको प्रपोज किया था, एक बात। दूसरी बात, they are based on the kinetic theory of gases. ये काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पर ही आधारित है, क्योंकि अगर आपने 11th class में KTG kinetic theory of gases देखी होगी गैशियस स्टेट्स ऑफ मैटर में, जिसमें यह बताया गया था वहां पर कि जो गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं वो लगातार एक दूसरे से कोलाइड करते रहते हैं। मतलब कोई भी गैस आप किसी कंटेनर में भर दो तो वो गैस मॉलिक्यूल्स रैंडमली मूव करते रहते हैं, कॉन्स्टेंटली उनके अंदर एक मोशन होता है, रैंडम मोशन जिसको आप बोलते हो, किसी भी डायरेक्शन में वो मूव करते रहते हैं और उस मूवमेंट के दौरान वो एक दूसरे से टकराते रहते हैं, यानी कि वो कोलिजन अपने बीच में करते रहते हैं। उसी थ्योरी पर आधारित है ये भी collision theory जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को लेकर बात करने वाली है। Now according to this theory the reactant molecules have to collide in a certain way. मैंने कहा था ना कोलिजन करना ही जरूरी नहीं है, वो कोलिजन जिससे प्रोडक्ट बने, जिससे रिजल्ट मिले, वो कोलिजन करना जरूरी है। मतलब उसको उस कोलिजन का फिर एक तरीका होगा, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को एक तरीके से कोलाइड करना पड़ेगा, तो that is called a certain way. अब वो सर्टेन वे क्या है, वहां पर बात करेंगे, and with a certain amount of energy. और ऐसा नहीं है कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल ऐसे यूं जाएंगे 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 और एकदम कोलाइड करके टच चुका है, नहीं नहीं भाई, एक एनर्जी होनी चाहिए उनके पास, क्योंकि अगर एनर्जी अच्छी होगी, एनर्जी मतलब अभी तुम काइनेटिक एनर्जी मान लो सिंपल, मतलब उनके फास्ट मूविंग एटम्स होंगे अगर, तो वो काइनेटिक एनर्जी अगर उनकी अच्छी होगी तो कोलिजन अच्छा होगा। जैसे अपन कहते हैं कि गाड़ियों का कोलिजन मान लो हो गया, किसी कोई मिसहैप हो गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, और गाड़ी बिल्कुल 10-10 15-15 की स्पीड से चल रही थी, बिल्कुल यूं स्लोली स्लोली आ रही थी और यूं कोलाइड कर गई, तो क्या बहुत ज्यादा डैमेज होगा दोनों गाड़ियों को? नहीं होगा। कोलिजन हुआ लेकिन उतना दमदार कोलिजन नहीं हुआ। लेकिन मान लो एक गाड़ी आती है 110 की स्पीड से और एक और गाड़ी आ रही थी 90 किलोमीटर की स्पीड से, 110 और 90 और एकदम से खटाक, मतलब समझ में आ रहा है ना, वो कोलिजन इफेक्टिव कोलिजन होगा। मतलब उनकी एनर्जी भी निर्भर करती है, तो उनके पास एक मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए, वो एनर्जी होगी, उस एनर्जी के साथ अगर कोलिजन करेंगे तो वो कोलिजन इफेक्टिव कोलिजन की कैटेगरी में आएंगे और वो इफेक्टिव कोलिजन प्रोडक्ट बनाएंगे। तो एक सही तरीका होना चाहिए कोलिजन का, और वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स जिनके पास एक मिनिमम एनर्जी होंगी वो अगर कोलाइड करेंगे तो वही प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे। अब सवाल यह है कि वो सही तरीका सर्टेन वे जो बोला है वो क्या है, एक तो वो सवाल है अपने मन में, और दूसरा सवाल यह है कि वो मिनिमम एनर्जी कौन सी होनी चाहिए। हालांकि हम बात कर चुके थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए वो, ये हमने बात करी थी कि वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जो थ्रेशोल्ड तक पहुंच जाएंगे वही अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे, तो वो मिनिमम एनर्जी कौन सी है, थ्रेशोल्ड वैल्यू है। बात डिटेल में की जाएगी, लेकिन हर कोलिजन इफेक्टिव कोलिजन नहीं होगा, लेकिन जितने भी जो भी इफेक्टिव कोलिजन्स होंगे वही रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन दिखाने वाले अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे। ये सारी बातें collision theory से निकल कर आती हैं। अभी बात करेंगे डिटेल में collision theory की, अभी तो हमने शुरू ही किया है जस्ट। क्लियर हो गया? तो ये बेसिक चीजें थी जो इंट्रोडक्टरी पार्ट आप समझ लो collision theory का। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग आगे बात करते हैं। स्क्रीनशॉट लो।
अब देखेंगे collision theory के पोस्टुलेट्स देख लेते हैं, कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं collision theory के। इसमें पहला पॉइंट यह कहता है reactant molecules are assumed to be hard spheres. पहली बात तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को हार्ड स्फीयर की तरह ट्रीट किया गया है। कोई सा भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल हो, किसी का भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल हो, कोई सा भी केमिकल कंपाउंड हो वो भले, लेकिन उनको एक हार्ड स्फीयर माना गया है जो कि केटीजी से प्रेरित है, क्योंकि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में गैस के मॉलिक्यूल्स भी एक स्फीयर के समान माने गए थे, बल्कि वहां पर तो इनफैक्ट उसको पॉइंट साइज का ही बोल दिया था, उसका यह मान लिया था कि खुद का कोई साइज नहीं है, बट खुद का वॉल्यूम होता है। ये बात हमने देखी थी जब हम रियल गैसेस देखे थे। लेकिन जैसे वहां पर जो पॉइंट साइज भी था वो भी उसको आपने एक स्फीयर के समान ही उसको कंसिडर किया था, वैसे ही यहां पर रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स को भी आपको हार्ड स्फीयर मानना पड़ेगा। और हार्ड इसलिए ताकि कोलिजन में उनका कोई मास डेटोरिएट ना हो, कोई मास में कमी ना आए, क्योंकि कोलिजन करेंगे तो ऐसा ना हो कोलिजन करा तो कुछ मास कम हो गया, नहीं होना चाहिए, इसलिए हार्ड स्फीयर है। दूसरा, since molecules are always in a state of random motion, क्योंकि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हमेशा एक रैंडम मोशन में होंगे, यह बात भी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से प्रेरित है, क्योंकि उसमें गैस के मॉलिक्यूल्स कॉन्स्टेंटली एक रैंडम मोशन में होते हैं, तो वही चीज मान ली गई थी, since molecules are always in a state of random motion they keep on colliding with one another, तो वो एक दूसरे से क्या करते रहेंगे, एक दूसरे से टकराते रहेंगे। They will keep on colliding with one another, एक दूसरे से टकराते रहेंगे, कोलिजन होता रहेगा, ठीक है। A reaction occurs only when the reactant molecules undergoes collision with one another. अब रिएक्शन सिर्फ तभी होगी, रिएक्शन का होना मतलब रिएक्टेंट का प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना, और यह तभी होगा जब रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स कोलिजन को करेंगे, मतलब कोलाइड करेंगे, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को कोलाइड करेंगे, और हर कोई सा कोलिजन नहीं होना चाहिए, इफेक्टिव कोलिजन होना चाहिए। So when the reactant molecules undergo collision with one another, only at that time we consider that our chemical reaction is occurring और the reactants are getting converted them are uh, converting themselves into products. That next, all the collisions between the reacting molecules are not effective, as I told you. सारे कोलिजन्स रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के बीच के इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि कई ऐसे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होंगे जिनकी एनर्जी बहुत कम है। जैसे मैंने कहा ना, वो 10 की स्पीड से गाड़ी आ रही है, 20 की स्पीड से गाड़ी आ रही है, टकरा गई, कोई ज्यादा डैमेज नहीं हुआ। ऐसे ही कुछ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ऐसे भी होंगे जिनकी जिनके अंदर की एनर्जी बहुत कम होगी, कोलिजन तो उनमें भी देखने को मिलेगा, लेकिन वो कोलिजन काफी नहीं है उन रिएक्टेंट्स को प्रोडक्ट में तब्दील करने के लिए, तो वो इफेक्टिव कोलिजन नहीं माना जाएगा। इसलिए all the collisions between the reactant molecules are not effective to produce a chemical change.
And those collisions which are effective are capable to undergo a chemical change. वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स या अपने आप को जो इफेक्टिव कोलिजन्स करते हैं वही केमिकल चेंज अपने आप को अपने साथ करेंगे, यानी कि अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे। ये कुछ पॉइंट्स अभी और पॉइंट्स बचे हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे बात करते हैं। अब आगे देखते हैं collision theory में कुछ और points. The collision between the reacting molecules is effective only when they acquire a definite amount of energy. So collision theory के हिसाब से एक रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में कोलिजन तभी इफेक्टिव माना जाएगा जब वो कोलिजन ऐसे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में हो रहा हो जिनके अंदर एक मिनिमम एनर्जी हो जो रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने के लिए चाहिए। और हम देख चुके हैं वो मिनिमम एनर्जी कौन सी होनी चाहिए, ग्राफ याद हो आपको तो वो मिनिमम एनर्जी कौन सी होनी चाहिए, वो मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए थ्रेशोल्ड एनर्जी लेवल। याद है आपको? यहां मैंने बनाए थे रिएक्टेंट, यहां बने थे प्रोडक्ट, ये एक मिनिमम एनर्जी लेवल था, ये एक मिनिमम एनर्जी लेवल था जिसको आप ईटी बोलते हो, जिसको आप ईटी बोलते हो, थ्रेशोल्ड एनर्जी लेवल। और यहां पर आप क्या करते हो, रिएक्टेंट को पहुंचाते हो, उसके बाद वो अपने आप को प्रोडक्ट में तब्दील कर लेते हैं। तो ये ईटी तक पहुंचाने का काम तो आपका ही है, या रिएक्टेंट खुद से पहुंचे या आप पहुंचाओ, कोई भी एक चीज हो जाए। तो ईटी वाली एनर्जी जो है वो थ्रेशोल्ड एनर्जी लेवल है, जहां तक रिएक्टेंट को पहुंचना ही है। उसे ज्यादा पहुंच गए तो अच्छी बात है, लेकिन वहां तक तो पहुंचना ही है। और जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स वहां तक पहुंचेंगे, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ईटी तक पहुंचेंगे, सिर्फ वही अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे, सिर्फ वही अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ईटी तक पहुंचेंगे। सारे नहीं करेंगे, सिर्फ वही रिएक्टेंट। तो कुछ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स यहीं रह जाएंगे, कुछ थोड़ी बहुत एनर्जी बढ़ा भी लेंगे, लेकिन ईटी तक कुछ सारे नहीं पहुंच पाएंगे। जितने पहुंच पाएंगे हम उनको मान लेंगे कि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए। और इनफैक्ट जो रिएक्शंस कंप्लीट हो जाती हैं, जिनको कहते हैं ना कंप्लीट रिएक्शंस हो गई, पूरा रिएक्टेंट खत्म हो गया, मतलब उसमें तो सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ईटी तक पहुंच जाते हैं। क्लियर है? तो मैं ये नहीं कह रहा कि कोई ऐसी रिएक्शन है ही नहीं जिसमें सारे रिएक्टेंट ईटी तक नहीं पहुंच सकते। भैया जो कंप्लीट हो जाती है ना, इनफैक्ट काफी ऐसी रिएक्शन है जो कंप्लीट हो जाती है जिसमें रिएक्टेंट बिल्कुल खत्म हो जाता है, तो उसका मतलब यह हुआ कि उसमें सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ईटी तक पहुंच गए। लेकिन हमेशा याद रखना, रिएक्शन तभी होगी जब रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स मिनिमम एनर्जी रखें, और वो मिनिमम एनर्जी और कोई सी नहीं, थ्रेशोल्ड एनर्जी है। तो उनके पास वो एनर्जी होनी चाहिए। और इस एनर्जी पर होगा क्या, उनके बीच में जो कोलिजन होगा रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में, वो इफेक्टिव कोलिजन होगा, वो दमदार कोलिजन होगा, जो प्रोडक्ट को, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को प्रोडक्ट में तब्दील करने के लिए काफी होगा। इसलिए वो लोग डिमांड कर रहे हैं कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के पास ईटी की एनर्जी होनी चाहिए। So the minimum amount of energy that must be possessed by the reacting molecules to make the collision effective is called the threshold energy.
सो वो मिनिमम एनर्जी क्या कितनी होनी चाहिए? थ्रेशोल्ड एनर्जी, ताकि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन अपने साथ कर सके और अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सके। अब वो थ्रेशोल्ड मिलेगा कैसे, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। दो रिएक्शन के एडिशन, दो एनर्जी के एडिशन से, एक रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के अंदर की खुद की एवरेज काइनेटिक एनर्जी जो ये होगी, जिसको हम उसकी इंटरनल एनर्जी मान लेते हैं, और एक जो उसको रिएक्शन के कोर्स के दौरान जुगाड़ करनी पड़ेगी, जिसको हम ईए बोल देते हैं, which is called your activation energy, जिसको हम ईए बोलते हैं, which is called your activation energy. तो internal energy plus activation energy will give you ET, threshold energy. अभी एक्टिवेशन एनर्जी तुम कैसे दोगे, कहां से दोगे, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन ये activation energy plus internal energy मिलकर उसकी वो मिनिमम एनर्जी उस रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के अंदर भर देगी जिससे वो इफेक्टिव कोलिजन कर सकते हैं, यानी कि वो थ्रेशोल्ड एनर्जी कहलाती है, कहलाई जाएगी। क्लियर हो गया? Now effective collisions are those collisions that lead to the formation of the product. और इफेक्टिव कोलिजन कौन से कोलिजन्स होंगे? जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन के लिए रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को लीड करेंगे। सारे कोलिजन्स इफेक्टिव नहीं होंगे, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में इफेक्टिव कोलिजन्स होंगे वही अपने आप को प्रोडक्ट बनाएंगे। अच्छा, अब ऐसा नहीं है जब मैं बोलता हूं कि सारे मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन नहीं करेंगे तो वो कभी नहीं कर सकते। भाई तुम उनको और एनर्जी दो, मतलब वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन कर क्यों नहीं हुए होंगे? क्योंकि वो मॉलिक्यूल्स ईटी तक नहीं पहुंचे होंगे। हो सकता है थोड़े टाइम के बाद पहुंच जाए, या हो सकता है तुमने उनको एक्टिवेशन एनर्जी अगर किसी रूप में दे दी, तुमने उनको टेम्परेचर बढ़ा दिया, हीट कर दी मान लो, तो तुमने उनको एक्टिवेशन एनर्जी दे दी, मतलब अब उनको ईटी तक पहुंचा दिया, तो अब वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स शुरू कर दिए हैं इफेक्टिव कोलिजन करना, जो शायद पहले नहीं कर रहे होंगे, बाद में कर सकते हैं, लेकिन तब तक वो प्रोडक्ट में नहीं कन्वर्ट करेंगे जब तक वो इफेक्टिव कोलिजन नहीं करेंगे, और उसके लिए ईटी के बराबर एनर्जी होना जरूरी है। कंसेप्ट क्लियर है? स्क्रीनशॉट लें, आगे बढ़ते हैं फिर। तो ये चीज हमें समझ में आ गई स्टूडेंट कि जो कोलिजन्स इफेक्टिव होंगे उनके लिए दो कंडीशन जरूरी है। पहली चीज तो एक सर्टेन वे है जिसमें वो कोलिजन कोलाइड करना चाहिए, वो सर्टेन वे हम डिटेल में बात करेंगे। और दूसरा, उनके पास वो मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए जिसको अभी हमने देख लिया कि वो थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए, और तभी जाकर इफेक्टिव कोलिजन होगा, और उसके बाद ही वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स अपने आप को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे जो इफेक्टिव कोलिजन कर पा रहे होंगे। ठीक है, अब अपन और आगे बात करते हैं। सो इफेक्टिव कोलिजन, अब देखो जैसे आपको दिख रहे हैं दो गाड़ियां डैमेज हो रही है, लेकिन चलो ये गाड़ी तो आई होगी, ये गाड़ी ऐसा लग रहा है रुकी हुई है, ये गाड़ी मूव करते हुए आई है, तो इसको जो डैमेज हुआ है वो थोड़ा ज्यादा हुआ है, लेकिन चूंकि ये गाड़ी इतनी मूव नहीं कर रही थी तो इसको इतना डैमेज नहीं हुआ। देखो आप इसको, इसको बहुत ज्यादा चेंजेस इसको, इसके डैमेज नहीं हुए इसकी आ, कोई भी पार्ट्स इस गाड़ी के। क्यों? क्योंकि हो सकता है ये जो यहां पर बताया गया है वो ये बताया गया है ये गाड़ी स्टिल थी, रुकी हुई थी।
तो इसका मतलब यह हुआ कि जब गाड़ी रुकी थी या कह लो स्लो स्पीड से मूव कर रही थी, तो उस गाड़ी के पास एनर्जी जो उसके अंदर की थी, जिसको आप काइनेटिक एनर्जी मान सकते हो, वो कम थी। और उस दौरान अगर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स कोलाइड करेंगे, जैसे कि गाड़ी ने कोलिजन किया, तो बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। तो वैसे ही अगर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स अगर कम एनर्जी वाले कोलाइड करेंगे तो वो कोलिजन इफेक्टिव कोलिजन नहीं माने जाएंगे, वो इफेक्टिव कोलिजन नहीं माने जाएंगे। इफेक्टिव कोलिजन किससे होंगे? A high speed collision between a car and another will result in permanent change and the configuration of each vehicle will be drastically altered. अगर ये गाड़ी, अगर आपको दिख रहा है कि अगर ये दोनों बहुत तेज स्पीड में होती तो वो बहुत ज्यादा उनके जो, अ, डैमेज होता वो बहुत ज्यादा होता, and the vehicles will be drastically altered, उनका जो कॉन्फ़िगरेशन है व्हीकल का वो ड्रास्टिकली चेंज हो जाता। In the same way, the collisions between the reactant molecules are effective only when they acquire a definite amount of energy. तो उसी तरीके से किसी भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल में कोलिजन भी तभी होगा जब उनके अंदर एक डेफिनेट अमाउंट की एनर्जी होगी जो थ्रेशोल्ड वैल्यू के बराबर होनी चाहिए, ताकि दमदार कोलिजन हो, जिसको इफेक्टिव कोलिजन बोलते हो। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आगे बात करते हैं। लेकिन स्लो स्पीड के अलावा एक और फैक्टर होता है जिसमें कोलिजन एक अलग ढंग से हो, मतलब एक सर्टेन वे में होना चाहिए, और अगर वो सर्टेन वे में नहीं हुआ तो फिर कोलिजन जो होगा वो इनइफेक्टिव कोलिजन कहलाएगा। अब वो सर्टेन वे क्या हो सकता है, मान लो ये वाला डैमेज देखो, ये गाड़ी एकदम रुकी हुई है और ये गाड़ी आई उसको ऐसे इसको डैमेज किया। अब ये कोलिजन बहुत इफेक्टिव कोलिजन नहीं है, मुझसे पूछो क्यों? क्योंकि अगर हेड ऑन कोलिजन्स होते हैं तो वो सबसे इफेक्टिव कोलिजन्स होते हैं। हेड ऑन समझ गए, सर के बल सर अगर टकराते हैं तो वो हेड ऑन कोलिजन कहते हैं। जैसे गाड़ी ऐसे आ रही है, गाड़ी ऐसे आ रही है और दोनों एकदम से ऐसे स्पीड पे चल, तो ये कोलिजन सबसे खतरनाक कोलिजन होगा। अब एक गाड़ी ऐसे जा रही है और एक गाड़ी ऐसे उसको आकर हिट कर रही है, तो ये कोलिजन बहुत इफेक्टिव नहीं होगा। एक गाड़ी ऐसे जा रही थी और एक गाड़ी उसके ऐसे परपेंडिकुलर डायरेक्शन से ऐसे हिट कर रही है, ऐसे में इफेक्टिव कोलिजन नहीं होगा। तो इस कोलिजन को इनइफेक्टिव बोलते हो। सेम रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में होता है। देखो गाड़ी के कोलिजन तो दोनों ही केस में बुरे हैं, मैं तो कहता हूं पिछला जो एग्जांपल दिया था वो भी उसमें डैमेज होगा और ये वाला केस भी दिया था तो इसमें भी ज्यादा डैमेज होगा। लेकिन हम इसको रिएक्टेंट मॉलिक्यूल समझें कि जब रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को हेड ऑन कोलाइड करते हैं तब उनके बीच का कोलिजन इफेक्टिव होगा, अदरवाइज वो कोलिजन इनइफेक्टिव होगा। क्या लिखा हुआ है? Ineffective collision. तो जो सर्टेन वे बोला ना, वो कहीं ना कहीं उनके ओरिएंटेशन से जुड़ा था, जो अभी आएगा कंसेप्ट मैं आगे बताऊंगा। यानी कि कोलाइड, कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स जो है, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, वो किस ओरिएंटेशन से कोलाइड कर रहे हैं, इस पे भी असर पड़ता है। वो हेड ऑन कोलाइड कर रहे हैं तो कोलिजन बहुत इफेक्टिव है, अगर वो हेड ऑन कोलाइड नहीं कर रहे तो कोलिजन इनइफेक्टिव है। और हमारे लिए इनइफेक्टिव कोलिजन किसी काम का नहीं है क्योंकि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं करेगा रिएक्टेंट को। इफेक्टिव कोलिजन हमारे काम का है।
आइए देखते हैं। When a car having strong bumper collides with another car at low speed, no real damage is done due to this collision. So in that case, no real damage will be done. और अगर बहुत हाई स्पीड में हेड ऑन होता तो डैमेज ज्यादा होता। Similarly, low energy collisions won't result in the reaction. So उसी तरीके से लो एनर्जी, जिनकी कम एनर्जी है वो रिएक्टेड मॉलिक्यूल्स, और कोलिजन का सही ओरिएंटेशन नहीं है वो मॉलिक्यूल्स इफेक्टिव कोलिजन नहीं करेंगे and they won't result into the chemical reaction. Screenshot लें। तो इसमें अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे इफेक्टिव कोलिजन में एक एग्जांपल मैंने ले लिया, H2 gas plus I2 gas will give you 2HI। तो इसमें क्या होगा सबसे पहले तो कि भैया हाइड्रोजन के एटम्स होंगे, हाइड्रोजन जो एटम्स है उसके, हाइड्रोजन जो गैस है उसके एटम्स होंगे, कुछ इस तरीके से हाइड्रोजन के एटम्स होंगे, और आयोडीन के कुछ एटम्स होंगे, आयोडीन के कुछ एटम्स होंगे। अब आयोडीन के कुछ एटम्स मतलब कैसे होंगे, I2 बना रहे हैं तो आयोडीन के ये एटम्स है, मान लो, मान लो ये आयोडीन के एटम्स है, ये आई है और ये आई है, तो ये दोनों एटम्स है। ये है आपके पास H2 और ये है I2, ये है H2 और ये है I2। पहली बात तो, पहली बात तो इन दोनों के अंदर वो मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए जो इनको प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सके। मतलब इन मॉलिक, इन एटम्स के पास वो एनर्जी मिनिमम होनी चाहिए जो, जिसकी वैल्यू थ्रेशोल्ड वैल्यू के बराबर होनी चाहिए, ताकि ये अपने आप को HI में कन्वर्ट कर सके, ताकि अपने आप को HI में कन्वर्ट कर सके। दूसरी बात, कोलिजन एक सर्टेन वे में होना चाहिए। सर्टेन वे मतलब एक सर्टेन ओरिएंटेशन से होना चाहिए जिस ओरिएंटेशन पर आप इफेक्टिव कोलिजन मान सकते हो। अब मान लो, थोड़ी देर के लिए मान लो ये मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं, अगर ये ऐसे ऐसे टकराएंगे, ऐसे एक दूसरे से टकराएंगे, तो क्या ये HI बनाएंगे? क्या ये HI बनाएंगे? क्योंकि मेरी बात को समझना, इनका ऐसे टकराने का मतलब क्या है, चलो इनको कोलिजन करवाते हैं। ये है H, ये है H, gets collided with this I, gets collided with this I atom, iodine, which is further bonded with this I atom. तो अब देखो यहां जो कोलिजन हो रहा है इन दोनों के बीच में तो चल रहा है, लेकिन इन दोनों के बीच में कोलिजन कहां हो रहा है? नहीं हो रहा है यहां तो कोई कोलिजन। तो एक्चुअली रिएक्शन में तो बनता दो HI है, तो एक HI तो बनता हुआ दिख रहा है, ये आपका H है और ये आपका I है, ये तो बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन ये दोनों में तो कोई कोलिजन नहीं हो रहा ना, तो दूसरा HI का मॉलिक्यूल उतना अच्छा नहीं बन रहा, मतलब ओरिएंटेशन ठीक नहीं है। तो ये वाले कभी भी आपको इफेक्टिव प्रोडक्ट नहीं बनाकर देंगे, यानी कि ये इफेक्टिव कोलिजन नहीं कर रहे हैं, तो ये आपको प्रॉपर ओरिएंटेशन के साथ क्योंकि नहीं हो पा रहा है कोलिजन, इसलिए ये आपको प्रॉपर प्रोडक्ट बनाकर नहीं देंगे, इनसे प्रॉपर प्रोडक्ट आपका नहीं बनेगा।
मैंने कहा मैं कुछ चेंज कर देता हूं, दूसरे तरीके का कोलिजन लाता हूं। एक काम करता हूं, हाइड्रोजन को तो ऐसे ही बनाता हूं, ये H2 है, और आयोडीन के मॉलिक्यूल को ऐसा ले जाता हूं, कुछ ऐसा ले जाता हूं, और फिर देखता हूं इन दोनों को कोलाइड कोलिजन कराकर, ऐसा और ऐसा, तो अभी क्या होगा, ये दोनों कर सकते हैं बट ये दोनों कैसे कोलिजन करेंगे, मतलब इसका भी कोई रिजल्ट आपको इफेक्टिव नहीं मिलेगा। मिनिमम एनर्जी जो चाहिए वो दोनों केस में थी, ये केस वन था मान लो, दिस वाज केस वन, इसमें भी H2 और I2 के पास दोनों एनर्जी थी, और मान लो ये केस टू था, इसमें भी H2 और I2 के पास दोनों एनर्जी थी, मिनिमम एनर्जी थी जो चाहिए थी। लेकिन प्रॉब्लम कहां गई, ओरिएंटेशन पर गई। मिनिमम एनर्जी चलो इस बार मिल गई, लेकिन ओरिएंटेशन पे प्रॉब्लम गई, तो दोनों ही आपको इफेक्टिव रिजल्ट से इफेक्टिव प्रोडक्ट कोलिजन नहीं करेंगे, जिससे आपका प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो फिर क्या तरीका है H2 और I2 को आपको अगर इफेक्टिव कोलिजन करवाना है, वो इफेक्टिव तरीका मैं आपको बताता हूं जो सही ओरिएंटेशन में आएगा और जिससे आपको प्रोडक्ट मिलेगा। कैसे मिलेगा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब देखो, अब मैं आपको वो इफेक्टिव कोलिजन दिखाता हूं। H2 और I2 है, तो ये क्लियर है कि H2 जो कि गैशियस फॉर्म में है वो I2 के साथ जो कि फिर से गैशियस फॉर्म में ही है मिलकर HI बना देगी, और वो भी दो मोल HI बनेंगे, तो दो मोल HI बना देगी। लेकिन कब? पहली बात मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए, हमने कहा वो तो तब से है ही, बोल ही रहे थ्रेशोल्ड वैल्यू के बराबर है मान लेते, लेकिन ओरिएंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। वो प्रॉपर ओरिएंटेशन क्या है? प्रॉपर हेड ऑन कोलिजन। और प्रॉपर हेड ऑन कोलिजन कब होगा? जब तुम H2 के मॉलिक्यूल को इस तरह से इंक्लाइन करके लाओगे और I2 के भी मॉलिक्यूल को तुम इस तरीके से इंक्लाइन करके लाओगे। ये रहा तुम्हारा H2 और ये रहा तुम्हारा I2, ये H2 और ये तुम्हारा I2। कर दो अब कोलिजन। देखो ये हेड ऑन और ये हेड ऑन कोलिजन होगा, इसका हेड ऑन कोलिजन इसके एटम के साथ हेड ऑन होगा। मेरी बात समझ में आ रही है? अब ये दोनों ऐसे टकराएंगे तो देखो क्या होगा कि इस टाइम के बाद क्या होने वाला है, ये हाइड्रोजन कोलाइड हो चुका है इस आयोडीन के साथ, इस आयोडीन के साथ, और ये हाइड्रोजन कोलाइड हो चुका है इस आयोडीन के साथ, इस आयोडीन के साथ। इनका आपस में भी बॉन्ड अभी बना हुआ है जो अब धीरे धीरे टूट रहा होगा। इनका आपस में भी बॉन्ड बना हुआ है जो अब धीरे धीरे टूट रहा होगा। तो ये बॉन्ड अब धीरे धीरे टूट रहा होगा और ये बॉन्ड जुड़ रहा होगा। तो देखो अब कोलिजन कितना इफेक्टिव दिख रहा है। ये कोलिजन कहते हैं दोनों मॉलिक्यूल का हेड ऑन हेड ऑन है, इसका भी हेड ऑन हेड ऑन है, इसका भी इसके साथ बिल्कुल हेड ऑन है। तो अब कोलिजन कितना इफेक्टिव है, और अब कुछ नहीं होगा, यहां से पूरा बॉन्ड टूट जाएगा, यहां से पूरा बॉन्ड टूट जाएगा, यहां से टूट जाएगा। तो ये दो मॉलिक्यूल अलग निकलेंगे, ये दो मॉलिक्यूल अलग निकलेंगे। कैसे निकलेंगे, यहां देखो, ये बन गया हमारा एक, इसका बॉन्डिंग आई वाला बॉन्डिंग एच के साथ, इसकी भी आई की बॉन्डिंग एच के साथ, या एच की बॉन्डिंग आई के साथ। तो ये आपको एक मिल गया एच आई, ये एक एच आई और ये एक दूसरा एच आई। तो दोनों ने मिलकर आपको दो एच आई के मॉलिक्यूल दे दिए जो कि दे भी रहे थे। समझ में आया ये कोलिजन? ये सबसे इफेक्टिव कोलिजन है और ये इफेक्टिव कोलिजन है, इसीलिए ये वाली रिएक्शन के थ्रू रिएक्शन प्रोसीड करती है। ओरिएंटेशंस हम ये रखते हैं और इसलिए हम कहते हैं कि भैया यहां पर इफेक्टिव कोलिजन हो रहा है जिससे रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। ये इफेक्टिव कोलिजन, एनर्जी भी पर्याप्त है, they all contain minimum energy which is required to undergo the formation of product, that is called threshold energy, and moreover they have the proper orientation, so they will result in the completion of the reaction, or what we can say they will result in the formation of product. तो ये रिएक्शन प्रोडक्ट फॉर्म करेगी, 100% करेक्ट रिएक्शन है। सो, सो अब यहां पर हम एक स्टेटमेंट लिख देते हैं कि considering that reactant molecules have have energy equal to threshold value equal to ET and with this proper orientation, this proper orientation, और प्रॉपर ओरिएंटेशन इसमें कौन सा है, ये वाला जो अभी अपन ने देखा है, with this proper orientation they will lead to the Formation of product, they will lead to the formation of product. So they will lead to the formation of product. तो इस प्रॉपर ओरिएंटेशन के साथ और ये मानते हुए कि इन मॉलिक्यूल्स के पास मिनिमम एनर्जी जो चाहिए इफेक्टिव कोलिजन के लिए, जो थ्रेशोल्ड वैल्यू के बराबर ET के बराबर होती है, अगर वो है तो ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स जो H2 के हैं और I2 के हैं ये प्रोडक्ट फॉर्म कर लेंगे, जिसको हम HI बोल सकते हैं। तो ये चीज हमने यहां पर लिख दी है। कंसेप्ट क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जो ओरिएंटेशन फैक्टर है। तो अब, अब ये ओरिएंटेशन फैक्टर और ये जो कोलिजन जो होती है मिनिमम एनर्जी, ये बहुत जरूरी होते हैं। अब इस पर और बात करेंगे। सिर्फ कोलिजन फैक्टर ही चीज इंपॉर्टेंट हो ये भी जरूरी नहीं है, कोलिजन ज्यादा से ज्यादा भी होने चाहिए, कोलिजन फ्रीक्वेंसी जिसको बोलते हैं, अब वो फैक्टर भी कंसिडर करते हैं। तो डिटेल में अभी और बात करनी बाकी है, अभी फिलहाल आप इफेक्टिव कोलिजन के तौर पे ये इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। Now coming forward, so factors affecting effective collisions. अब हम वो देख रहे हैं जो इफेक्टिव कोलिजन्स के फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं इफेक्टिव कोलिजन को। The collisions that leads to the formation of product are called effective collisions. ऐसे collisions जो अंतिम में प्रोडक्ट की तरफ ले जाए, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दे, उनको हम इफेक्टिव कोलिजन्स बोलते हैं। And the factors that govern the number of effective collisions are, effective collisions की संख्या को जो फैक्टर्स गवर्न करते हैं, यानी कि जो फैक्टर्स इंफ्लुएंस कर सकते हैं, वो कौन-कौन से? पहला एनर्जी फैक्टर है और दूसरा ओरिएंटेशन फैक्टर है। पहला एनर्जी फैक्टर है और दूसरा ओरिएंटेशन फैक्टर है। एनर्जी फैक्टर मतलब the colliding molecules should possess greater energy than the threshold value. मतलब कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स के पास जो एनर्जी होनी चाहिए वो ज्यादा एनर्जी होनी चाहिए greater than the, than the threshold values. Threshold value से के या तो बराबर भी हो तो चलेगा, लेकिन उससे ज्यादा हो तो और अच्छा है। तो उनकी थ्रेशोल्ड एनर्जी से वैल्यू जो होनी चाहिए ज्यादा होनी चाहिए। Second is orientation factor. At the time of collision, the colliding molecules should possess proper orientation. Proper orientation होना चाहिए जिससे वो कोलिजन को इफेक्टिव बना सके। And again I am repeating, head on collision एक प्रॉपर ओरिएंटेशन मानी जाती है। अगर हेड ऑन कोलिजन दो मॉलिक्यूल्स टकरा रहे हैं तो बिल्कुल प्रॉपर ओरिएंटेशन है। क्लियर हो गया? तो इसलिए इफेक्टिव कोलिजन होता है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे आप। सो, ये थे factors which affect the effective collision. Now collision frequency जो एक और पैरामीटर है जो आपके रेट ऑफ रिएक्शन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, यानी कि जो आपकी ये समझाता है कि भैया रिएक्शन में रिएक्टेंट प्रोडक्ट में तो कन्वर्ट होंगे, लेकिन ये कितनी जल्दी कन्वर्ट हो सकते हैं, कैसे कन्वर्ट होंगे वो तो पता चल गया। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स जो होंगे वो उनकी एनर्जी मिनिमम होनी चाहिए, थ्रेशोल्ड, उनका ओरिएंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। लेकिन वहीं एक और तीसरा पैरामीटर है जिसको बोलते हैं कोलिजन फ्रीक्वेंसी।
जो अच्छी होने के वजह से आपके रिएक्टेंट को जल्दी ही प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर लेंगे। कोलिजन फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है? Number of effective collisions occurring per unit time. Number of effective collisions occurring per unit time. कितने ज्यादा इफेक्टिव कोलिजन्स एक यूनिट टाइम में हो सकते हैं। और ये खेल अपन हालांकि देख चुके हैं, ये कंसंट्रेशन से रिलेटेड खेल है। स्नूकर बॉल की एग्जांपल अगर आपको याद आ रहा हो, स्नूकर टेबल का एग्जांपल सॉरी, जिसमें मैंने कहा था कि अगर आप स्नूकर या पूल का गेम देखते हो तो उसमें अगर टेबल पर बहुत सारी बॉल्स हैं तो आप जब क्यू बॉल से उसको हिट करोगे तो क्यू बॉल से किसी ना किसी बॉल के कोलाइड होने के ज्यादा चांसेस होंगे। क्यों? क्योंकि उस समय टेबल पर ज्यादा बॉल्स हैं। वैसे ही अगर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स की संख्या अगर ज्यादा है तो उस समय कोलिजन होने के रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में ज्यादा चांसेस होंगे, क्योंकि अगर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स की संख्या ज्यादा है तो कोलिजन ज्यादा होगा, ज्यादा बार होगा, जिसके वजह से हम कह सकते हैं कोलिजन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कोलिजन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। तो आइए पहले समझते हैं कोलिजन फ्रीक्वेंसी को। The number of collisions per second per unit volume of the reaction mixture. So per unit volume, यहां वैसे टाइम का मेन रोल नहीं है, मेन है यूनिट वॉल्यूम में कितने कोलिजन्स हो रहे हैं। तो अगर हम मान लें कि कुछ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं कुछ वॉल्यूम में बैठे हुए हैं, तो पर यूनिट वॉल्यूम कितने कोलिजन्स हो रहे हैं, नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन्स, वो कोलिजन फ्रीक्वेंसी होगा। और याद रखना बच्चों, कोलिजन फ्रीक्वेंसी को हम Z से डिनोट करते हैं। तो अगर मान लो यूनिट वॉल्यूम में ज्यादा मॉलिक्यूल्स कोलाइड कर रहे हैं, ज्यादा बार कोलिजन्स हो रहा है, तो इसका मतलब जो कोलिजन फ्रीक्वेंसी है वो ज्यादा है, इसका मतलब जो कोलिजन फ्रीक्वेंसी है वो ज्यादा है। So collision frequency will be denoted by, will be denoted by Z. आप Z से उसको डिनोट करते हो। क्लियर हो गया? और ये Z कब ज्यादा होगा? जब number of collisions per unit volume ज्यादा होंगे। और इस Z से ज्यादा होने से क्या होगा? रेट कांस्टेंट की वैल्यू ज्यादा हो जाएगी। क्यों रेट कांस्टेंट की वैल्यू ज्यादा हो जाएगी? क्योंकि भैया रेट कांस्टेंट जो है वो पूरी तरीके से आपके Z पे निर्भर करेगा, क्योंकि जितना ज्यादा कोलिजन होगा पर यूनिट वॉल्यूम उतनी जल्दी रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे, और पर यूनिट वॉल्यूम जितना कम कोलिजन होगा उतना देर में रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, तो सीधा सीधा रेट कांस्टेंट पर असर देगा, जिसको हम कोलिजन फ्रीक्वेंसी Z से डिनोट करते हैं। तो ये Z भी आपका अरेनियस इक्वेशन में आएगा और प्रिसाइसली प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर में आएगा। कहां आएगा, कैसे आएगा, अभी एक्सप्लेन करते हैं, लेकिन अभी फिलहाल ये Z है। क्लियर है? जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो ये हो गया यहां पर हमारे पास Z की वैल्यू। अब क्या करते हैं, यहां पर देखेंगे। So now the derivation of rate constant in terms of collision frequency. अब हम collision frequency समझ चुके हैं, collision theory समझ चुके हैं, अब इन दोनों को क्लब करके हम लोग रेट कांस्टेंट का एक्सप्रेशन को निकालने की कोशिश करेंगे।
आप, आप सोचोगे सर एक और बार रेट कांस्टेंट के की वैल्यू निकालेंगे, नहीं नहीं, अरहेनियस ने जो दी थी ना, हम उसी इक्वेशन की ओर बढ़ रहे हैं। ये सारे फैक्टर्स को कंसीडर करके हम उसी इक्वेशन की ओर बढ़ रहे हैं। कैसे, अभी एक्सप्लेन करते हैं। So at the molecular level the rate of reaction is influenced by following two factors. तो मॉलिक्यूलर लेवल पर किसी भी रिएक्शन का रेट दो फैक्टर्स पे चलता है। पहला, at what extent the reactant molecules hit each other, कितनी हद तक कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल उसको हिट कर सकता है एक दूसरे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को, यानी कि उनकी कोलिजन का एक्सटेंट क्या है। एंड दूसरा, what proportion of the colliding molecules have sufficient energy to overcome the activation energy barrier, और उनमें से कितने ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जो एक्टिवेशन एनर्जी गेन कर चुके हैं, यानी कि थ्रेशोल्ड एनर्जी के बैरियर को पार कर चुके हैं। तो इन दो फैक्टर्स पर रेट कांस्टेंट कहीं ना कहीं डिपेंड करेगा, कितने हद में, कितने एक्सटेंट में कोलिजन हो रहा है रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स का। और जब मैं हद बोलता हूं तो उसमें उसका फ्रीक्वेंसी फैक्टर भी, जो, अ, कोलिजन फ्रीक्वेंसी सॉरी हमने बोली है, वो कोलिजन फ्रीक्वेंसी भी और उनका ओरिएंटेशन फैक्टर भी, ये दोनों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कौन कौन से? Collision frequency, frequency of the collisions और उनका ओरिएंटेशन, किस एंगल से, हेड ऑन की साइडवेज, किस ओरिएंटेशन से वो कोलाइड कर रहे हैं। तो पहला तो ये फैक्टर बताता है, और दूसरा बोलता है कि वो ये भी निर्-, इस पे भी निर्भर करता है कि उनमें से कितने ऐसे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं जो एक्टिवेशन एनर्जी गेन कर चुके हैं, यानी कि उनमें से कितने ऐसे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं जो थ्रेशोल्ड के लेवल को पार कर चुके हैं। वो डिसाइड करेंगे कि भैया रेट कांस्टेंट का क्या एक्सप्रेशन होगा, और अरेनियस ने यही रेट कांस्टेंट का एक्सप्रेशन बनाया था। So thus there are various ways through which we can increase the extent and frequency of collisions, that is concentration of reactant को चेंज कर दो, प्रेशर चेंज कर दो या टेम्परेचर चेंज कर दो। तो इसके लिए रेट कांस्टेंट इसलिए इन फैक्टर्स पे चलता है, इसलिए रेट कांस्टेंट इन फैक्टर्स पे चलता है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं कोलिजन फ्रीक्वेंसी हो, चाहे, अ, कोलिजन फ्रीक्वेंसी के साथ उनके मिनिमम एनर्जी उनके अंदर वाली बात हो, ये सभी चीजें तब बढ़ सकती हैं जब आप इन चीजों को चेंज कर सकते हो। ये सब चीजें तभी चेंज हो सकती हैं जब आप इन चीजों को चेंज करो। या तो रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन चेंज कर दो, या रिएक्टेंट का प्रेशर चेंज कर दो, या रिएक्टेंट का टेम्परेचर चेंज कर दो। अगर ये सब चेंज कर दोगे तो वहां जो पैरामीटर्स हैं जो इन फर्स्ट और सेकंड पॉइंट में हमने डिस्कस किए, आप उनको चेंज कर सकते हो, जिससे रेट कांस्टेंट की वैल्यू चेंज हो सकती है। इसका मतलब रेट कांस्टेंट में ये सारे पैरामीटर्स इनकॉर्पोरेट होते हैं, इंट्रोड्यूस होते हैं, या कह लो इन, इनमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, और उसके हिसाब से अरेनियस इक्वेशन बन जाती है। अब हम अरेनियस इक्वेशन बनाने की ओर हैं, तो मैं आपको क्लियर बता देता हूं, इसके बाद जो आएगा वो अरेनियस इक्वेशन बनी हुई आएगी, जिसमें हम लोग अलग-अलग फैक्टर्स को पार्ट में देखेंगे, जिसमें प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर जो ए है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं, पहले स्क्रीनशॉट ले लो।
तो अब यहां देखेंगे एक रिएक्शन कंसीडर कर लिए जो बायोमोलिकुलर है। बायोमोलिकुलर है मतलब दो जिसकी मॉलिक्यूलरिटी 2 है, ए और बी दोनों इसको रिएक्ट कर रहे हैं और बना रहे हैं प्रोडक्ट। तो ए और बी दोनों रिएक्ट कर रहे हैं और बना रहे हैं product. So A plus B is forming a product. इसका रेट कांस्टेंट दे दिया K which is equal to, अब देखो K which is equal to, Arrhenius साहब ने क्या कहा था कि जो K होगा वो A into E to the power minus E A by R T पर आएगा। अच्छी बात है, लेकिन अब ये जो A है इसमें दो फैक्टर आएंगे क्योंकि ये एक्चुअली प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर है। ये जो A है ये आपका प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर है और इसमें दो फैक्टर आएंगे, एक आएगा ओरिएंटेशन फैक्टर और एक आएगी कोलिजन फ्रीक्वेंसी, क्योंकि दोनों अगर सही हैं तो फिर आपकी ए की वैल्यू ज्यादा होगी, और अगर ए की वैल्यू ज्यादा है तो इसका मतलब यह हो गया कि रेट कांस्टेंट आपका ज्यादा होगा। तो एक आएगा ओरिएंटेशन फैक्टर और एक आएगा कोलिजन फ्रीक्वेंसी। ओरिएंटेशन फैक्टर और एक आएगी कोलिजन फ्रीक्वेंसी। अब ओरिएंटेशन फैक्टर क्या होगा? हालांकि इसमें बहुत डिटेल में नहीं जाना क्योंकि ये स्टीरियोकेमिस्ट्री का पार्ट हो जाएगा ओरिएंटेशन फैक्टर, लेकिन ये एक हमने एक पर्टिकुलर इसको एक रिप्रेजेंटेशन दिया है जिस रिप्रेजेंटेशन को हम अरेनियस में इन्वॉल्व कर लेते हैं और उसका रिप्रेजेंटेशन है P। तो ओरिएंटेशन फैक्टर को हम P से डिनोट करते हैं और जो कोलिजन फ्रीक्वेंसी है उस कोलिजन फ्रीक्वेंसी को हम Z से डिनोट करते हैं। तो ये P और Z आप दोनों इन्वॉल्व करते हो किसमें? A में। किसमें? A में। तो आपका A क्या हो जाता है? Product of P into Z, that is product of orientation factor for those collisions which occurs in unit volume, that is in collision frequency. So what is A? It is basically the orientation factor for all those collisions which occurs in unit volume. इसलिए हमने इसको P into Z बना दिया। So this will be P into Z, P into Z, और ये A बनता है प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर। तो इसमें नंबर ऑफ कोलिजन्स भी आ गए और नंबर ऑफ कोलिजन्स के साथ वो कोलिजन्स के प्रॉपर ओरिएंटेशन वाले कोलिजन्स आए। हर कोई कोलिजन नहीं उठाए, जिनका प्रॉपर ओरिएंटेशन था हेड ऑन, क्योंकि P वहां पर हेड ऑन कोलिजन्स वालों को उठाकर लाया है, क्योंकि P क्या है? ओरिएंटेशन फैक्टर है, और वो प्रॉपर ओरिएंटेशन जो कर रहे होंगे कोलिजन्स, जिनका जो कोलिजन्स में प्रॉपर ओरिएंटेशन की वजह से कोलिजन हो रहा होगा जिन रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में, ये उनको उठाकर लाया है, ये उन रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को उठाकर लाया है, ये कह लो।
जिनके अंदर प्रॉपर ओरिएंटेशन हो रहा होगा। तो ये P जो है ये उठा लाया प्रॉपर ओरिएंटेशन वालों को, और ये बता रहा है ऐसे कोलिजन्स कितने हो रहे हैं पर यूनिट वॉल्यूम, तो ये कोलिजन फ्रीक्वेंसी हो गई। तो ये कोलिजन फ्रीक्वेंसी उठा लाया जिसने दोनों ने मिलकर ए बनाया, जिसको प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर बोलेंगे। अब आप बोलोगे सर लेकिन आपने वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स छोड़ दिए जिनके पास वो मिनिमम एनर्जी हो, मतलब वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स भी तो इंपॉर्टेंट है। आपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स ओरिएंटेशन फैक्टर के हिसाब से निकाल लिए, कोलिजन फ्रीक्वेंसी के हिसाब से निकाल लिए, लेकिन वो मिनिमम एनर्जी जो चाहिए थ्रेशोल्ड एनर्जी, वही तो एक्चुअली ये सारे कोलिजन करेंगे। मतलब प्रॉपर ओरिएंटेशन कोलिजन का होना चाहिए, लेकिन कौन से रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स का कोलिजन का होना चाहिए? सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के कोलिजन का होना चाहिए नहीं, जिनके पास मिनिमम एनर्जी हो उनका होना चाहिए। तो सर वो मिनिमम एनर्जी से तो उनको फिल्टर किया ही नहीं अभी आपने, आपने कोलिजन फ्रीक्वेंसी से फिल्टर कर लिया। इसमें कोलिजन फ्रीक्वेंसी मतलब वो मिनिमम, वो मिनिमम कोलिजन फ्रीक्वेंसी मतलब वो मिनिमम नंबर ऑफ कोलिजन्स जो पर यूनिट वॉल्यूम में हो रहे हैं, आपने वो नंबर ऑफ कोलिजन्स भी उठा लिए, लेकिन आपने मेन चीज की तो बात नहीं करी। ये दोनों चीजें तो बाद की बात है, ये तो बाद में कंसीडर करोगे, these are secondary. Primary क्या है, हम सिर्फ उन रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को देखेंगे जिनकी एनर्जी थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा होगी या बराबर भी हो तो चल जाएगा, तो उन फैक्टर्स को कहां कंसीडर करोगे? तो भैया अब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा ना, E raise to the power minus E A by R T, तो ये मल्टीप्लाई होता है ना, तो ये E raise to the power minus E A by R T क्या है? Those fraction of molecules which possess energy equal to activation energy and then the total energy will at least becomes equal to the threshold energy. तो ये वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स है जिनके पास एक्टिवेशन एनर्जी है, EA के बराबर की एनर्जी है, और EA की एनर्जी हमने दे रखी है और आई एनर्जी पहले से उनके पास होगी, तो दोनों मिलकर क्या बन जाएगी? ET। तो ये एक्टिवेशन एनर्जी वाले मॉलिक्यूल्स है ना जिनको एक्टिवेशन एनर्जी प्रोवाइड करी, तभी तो ये पूरा अब अरेनियस इक्वेशन बनेगा। तो अब इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये तो ए कहलाएगा, और ए में आप इसको यहां पर मल्टीप्लाई कर दो ए के साथ में, तो ए के साथ इसको मल्टीप्लाई कर दो E raise to the power minus E A by R T, तो ये पूरा बन जाएगा फिर के। तो ए के अंदर ये आ गया आपका P इंटू जेड और E raise to the power minus E A by R T आपका फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हो गए जिनको आप एक्टिवेशन एनर्जी दे चुके हो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो रेट कांस्टेंट आ गया जो अरेनियस ने दिया था। देख लो, so K is equal to Z of A B E raise to the power minus E A by R T, where Z A B is the collision frequency, here Z A B is the collision frequency, and what is E raised to the power minus E A by R T? It's the fraction of molecules having energy equal to or greater than E A. यानी कि वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स है जिनको आप एनर्जी EA या EA से ज्यादा दे चुके हो, जिसकी वजह से उनके अंदर की अब टोटल एनर्जी ET के बराबर या ET से ज्यादा बन चुकी है। तो ये वो फैक्टर्स है। और इसमें एक और फैक्टर जोड़ दो यहीं पर, P, जो कि ओरिएंटेशन फैक्टर है।
ओरिएंटेशन फैक्टर है। तो अब आप क्या कह सकते हो, अब आप ये कह सकते हो कि जो K है वो Z into P into A, sorry Z into P into E raise to the power minus E A by R T. जहां Z क्या है, जहां सबसे पहले E raise to the power minus E A by R T क्या है, वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स जिनको हम एक्टिवेशन एनर्जी दे चुके हैं या इससे ज्यादा की एनर्जी दे चुके हैं, जिससे उनके अंदर की एनर्जी थ्रेशोल्ड वैल्यू के आगे बढ़ गई है। ये फैक्टर में हमने उन मॉलिक्यूल्स को उठा लिया। फिर हमने उन मॉलिक्यूल्स के बाद उन मॉलिक्यूल्स को उठाया जिनके पास एक प्रॉपर ओरिएंटेशन फैक्टर है, मतलब वो एनर्जी वाले मॉलिक्यूल सब मिल गए। अब हम उनमें प्रॉपर ओरिएंटेशन फैक्टर जिनके पास है उन मॉलिक्यूल्स को देख रहे हैं कि प्रॉपर ओरिएंटेशन के साथ कौन कोलाइड कर रहे हैं, तो फिर हमने पी को मल्टीप्लाई कर दिया। और फिर हमने ऐसे कितने कोलिजन्स पर यूनिट वॉल्यूम हो रहे हैं, कोलिजन फ्रीक्वेंसी को उठा लिया, तो फिर हमने ये मल्टीप्लाई कर दिया। और इन तीनों के प्रोडक्ट ने हमको K यानी कि रेट कांस्टेंट की वैल्यू बता दी, जिसको हम रेट ऑफ रिएक्शन में रखेंगे तो हमें रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में ज्ञान हो जाएगा। और चूंकि ये Z and P कांस्टेंट होगा किसी रिएक्शन के लिए, तो इन दोनों को क्लब करके एक कांस्टेंट बना दिया जिसको A बोल दिया। So A will be nothing but it is equal to Z into P, जिसमें दोनों फैक्टर आ रहे हैं, ओरिएंटेशन फैक्टर भी और कोलिजन फ्रीक्वेंसी भी। इसलिए बाद में फिर इक्वेशन क्या बन गई, बाद में इक्वेशन बन गई K is equal to A into E raised to the power minus EA by RT, where A is called pre-exponential factor or it is called a collision factor, क्योंकि A पूरी तरीके से collision factor को बता रहा है। क्यों? क्योंकि Z collision frequency है और P ओरिएंटेशन फैक्टर है। जो मॉलिक्यूल्स कोलाइड कर रहे हैं वो किस ओरिएंटेशन में कोलाइड कर रहे हैं, P वो बता रहा है। तो ये दोनों एक्चुअली कोलिजन फैक्टर ही दिखा रहे हैं, इसलिए इसको एक वेरिएबल में रख दिया, एक डिनोशन दे दिया, Z into P को A दे दिया, जिसको अरेनियस साहब की इक्वेशन में प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर या कोलिजन फैक्टर बोला जाता है। अब समझ में आया ये A इसमें Z और P पर डिपेंड करता है और ये पूरी वैल्यू है। और मिनिमम एनर्जी वाले जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स है वो हम इसमें फिल्टर कर चुके हैं E raise to the power minus E by R T में, तो इसमें वो वाले मॉलिक्यूल्स फिल्टर हो गए। तो अब ये एक्सप्रेशन जब तीनों का प्रोडक्ट करते हैं तो ये K यानी कि रेट कांस्टेंट के बराबर होता है, और इस तरीके से अरेनियस इक्वेशन डिपेंड करती है कोलिजन फ्रीक्वेंसी पर भी, ओरिएंटेशन फैक्टर पे भी और एक्टिवेशन एनर्जी पे भी। और अरेनियस इक्वेशन डिपेंड करती है मतलब K डिपेंड करता है, रेट कांस्टेंट डिपेंड करता है, और अगर रेट कांस्टेंट डिपेंड करता है मतलब रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करती है। कंसेप्ट क्लियर है? बिल्कुल। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर हम लोग आगे बात करते हैं।
क्लियर हो गया बच्चों? तो ये था हमारा पूरा वीडियो जिसमें हम लोगों ने इनके रेट फ्रीक्वेंसी और रेट एक्सप्रेशंस इस तरीके से देखे थे। अब there are certain limitations of collision theory. Collision theory बिल्कुल सही नहीं है, मतलब इसमें भी कुछ कमियां, इनकी भी कुछ लिमिटेशंस हैं, उन लिमिटेशंस की अब हम बात करते हैं और उसके बाद पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो लिमिटेशन की बात करते हैं। In collision theory it is assumed that the atoms और molecules are like a hard sphere and structural aspects are not taken into account. तो collision theory में यह माना गया कि जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स है वो हार्ड स्फीयर है, क्योंकि ये जो हेड ऑन कोलिजन कर रहे हो ये आप देख रहे हो कि स्फीयर का कर रहे हो, और उन मॉलिक्यूल्स का आपस में जो देख रहे हो स्ट्रक्चर, उनके स्ट्रक्चर को कंसीडर नहीं कर रहे हो। जैसे H2O का स्ट्रक्चर देखोगे तो वो बैंड शेप का होता है, किसी और मॉलिक्यूल का देखोगे तो मीथेन का देखोगे तो टेट्राहेड्रल होता है। तो आपने tetrahedral, square pyramidal, trigonal planar, linear, bent shape, ये सब कंसीडर नहीं करे, आपने सभी मॉलिक्यूल को स्फीयर मान लिया। ये पहली लिमिटेशन है collision theory की। दूसरी, collision theory fails to explain higher rates of chain reaction. Collision theory chain reactions जो होती हैं उनके रेट्स को एक्सप्लेन नहीं कर पाता, ये दूसरी लिमिटेशन है। This theory is not applicable to the heterogeneous bimolecular reactions. Heterogeneous bimolecular, अभी हमने H2 और I2 दोनों गैसियस स्टेट में देखा था, लेकिन अगर फेज एक का चेंज कर दो, एक गैस एक सॉलिड है, तो फिर क्या होगा? collision theory इस बात को एक्सप्लेन नहीं करती है कि तब कोलिजन कैसे होगा, तब ओरिएंटेशन फैक्टर क्या मायने रखेगा, इस बात को collision theory एक्सप्लेन नहीं करती हेट्रोजीनियस बायोमोलिकुलर रिएक्शंस के लिए। And this theory shows that the bimolecular reactions are always of second order, but bimolecular reactions can also be of the first order. ये थ्योरी, collision theory क्या बताएगी? दो मॉलिक्यूल्स अलग-अलग कोलाइड करेंगे, तो ऐसा थोड़ी ना है कि दो मॉलिक्यूल्स अलग-अलग कोलाइड करेंगे तो पहली स्टेप में ही दो मॉलिक्यूल्स अलग-अलग कोलाइड कर लेंगे, जिससे हमेशा रिएक्शन सेकंड ऑर्डर की होगी। ऐसा भी तो हो सकता है सेकंड ऑर्डर की दिखने वाली रिएक्शन फर्स्ट ऑर्डर की भी हो सकती है, याद है सूडो ऑर्डर रिएक्शंस। तो इसमें तो कोलिजन हो सकता है कि दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स का ना हो, जो कि collision theory बताती है कि दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स का होगा, लेकिन फर्स्ट ऑर्डर में फिर क्या होगा, इस बात को collision theory एक्सप्लेन नहीं कर पाती है। तो ये कुछ लिमिटेशंस है collision theory की। बट येट अगेन अरहेनियस साहब की इक्वेशन बिल्कुल मा-, सही मानी गई है, K equal to A into E raise to the power minus E A by R T बिल्कुल सही है, जहां पर A दो फैक्टर से मिलकर बना है, एक है कोलिजन फ्रीक्वेंसी और एक है ओरिएंटेशन फैक्टर, इन दोनों का प्रोडक्ट है A, जिसको Z और P से डिनोट करते हैं, तो आप कह सकते हो Z into P is equal to A. तो ये फैक्टर सही माना गया है despite of all these limitations. But limitations her theory की होती है, ऐसे तो बोहर थ्योरी की भी लिमिटेशंस है, लेकिन ये नहीं कि बोहर थ्योरी बिल्कुल गलत है। लिमिटेशन और ड्रॉबैक में यही अंतर होता है कि ड्रॉबैक मतलब जो चीजें गलत है, लिमिटेशंस मतलब काफी कुछ चीजें वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए, लिमिटेशंस का मतलब ये होता है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, इसके बाद हमारा पूरा चैप्टर क्योंकि कंप्लीट हुआ है तो हम लोग वीडियो भी कंक्लूड करेंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट लें।
तो ये था स्टूडेंट हमारा इस ये Video जिसमें हम लोगों ने collision theory को लेकर बात करी, जो अगेन अरेनियस इक्वेशन का पार्ट है, जिसके बिना अरेनियस इक्वेशन अधूरी है, मतलब उसकी एटलीस्ट समझाने वाला जो पार्ट है वो अधूरा है जब तक आपको कोलिजन फ्रीक्वेंसी या collision theory समझ में नहीं आती। क्लियर हो गया? और इसके साथ हमारा chemical kinetics नाम का चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट होता है, जो फिजिकल Chemistry की क्लास ट्वेल्थ का आखिरी चैप्टर था हमारे सिलेबस के हिसाब से। फिजिकल Chemistry मैं कह सकता हूं यहां पर ट्वेल्थ क्लास की पूरी तरीके से कंप्लीट होती है। अब अगला जो चैप्टर है, जो मैं सोच रहा हूं कि हम लोग ऑर्गेनिक Chemistry से स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि क्या होता है ऑर्गेनिक Chemistry, जिसमें हम पहला चैप्टर हेलो एल्केन और हेलो एरीन अगली क्लास में स्टार्ट करने वाले हैं। तो अगला Video जो आएगा वो आपको ऑर्गेनिक Chemistry की तरफ ले जाएगा, जिसमें हम हेलो एल्केन और हेलो एरीन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता है Magnet Brains में क्लास फोर्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के Chemistry के अलावा फिजिक्स के भी सब्जेक्ट्स हैं, मैथ्स के भी हैं, बायोलॉजी भी है, एसएसटी भी, इंग्लिश हिंदी जैसे लैंग्वेजेस भी हैं। ये सभी आपको मिलते हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको करना है कि आपको magnet brains डॉट कॉम पर जाना है, वहां पर हर क्लास की chapter, subject wise, chapter wise, topic wise एक प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसको आप फ्री में एक्सेस कर सकते हो और इनसे जुड़े हुए नोट्स को भी आप डाउनलोड कर सकते हो। Keep learning with Magnet Brains, stay connected, stay educated, take care.